प्यारे विद्यार्थियों, राम राम। मैं हूं पीके वैद्य और स्वागत है पुनः एक नए video में। आप लोग comment कर रहे थे कि सर स्वास्थ्य वृत्त के कुछ प्रश्नों को हल करा दीजिए, क्योंकि ये महत्वपूर्ण टॉपिक होगा आने वाले जो है आयुष Pharmacist के लिए, आयुष कंपाउंडर के लिए, आयुर्वेदिक उपचारिका के लिए, जेएनएम के लिए, एएनएम के लिए, सारी जो वैकेंसियाँ होती हैं आयुर्वेदा की, उनके लिए ये महत्वपूर्ण होता है स्वास्थ्य वृत्त का। ये हंड्रेड प्रश्न आज इस video में सॉल्व कराया जाएगा। महत्वपूर्ण video है। आज का video का टारगेट है 500 लाइक। सभी लोग मैं आशा करता हूं कि आप लोग पूरा कर देंगे। और चैनल पे आए हुए जो बंधु नए हैं वो चैनल को Subscribe कर लेंगे, क्योंकि आपके लिए मैं बहुत ही शिद्दत और मेहनत से प्रत्येक दिन वीडियोस दे रहा हूं। तो आप लोग अपना प्यार और अपना स्नेह इसी तरह बनाए रखें। आइए देर ना करते हुए पहले प्रश्न की बात करते हैं। प्रश्न नंबर एक देखेंगे, आकाशीय जल का पांडुर भूमि पर पड़ने से उसका रस हो जाता है। आकाशीय जो जल होता है जब ये पांडुर भूमि पर पड़ता है तो उसका जो रस होता है वो कैसा हो जाता है, तो उसका रस हो जाता है तिक्त। इंपॉर्टेंट होगा, नोट कर लेंगे। प्रश्न नंबर दो देखेंगे, आकाशीय जल का कपिल भूमि यानी भूरी भूमि पर गिरने से उसका रस कैसा हो जाएगा, तो दूसरे का भी विकल्प सही होगा, इसका भी तिक्त ही होगा। नोट कर लेंगे विद्यार्थी, इसमें भी क्या विकल्प सही होगा, तिक्त होगा। प्रश्न नंबर तीन देखेंगे विद्यार्थी, प्रश्न नंबर तीन में दिया है कि आकाशीय जल को ऊपर भूमि पर पड़ने से उसका रस हो जाता है। आकाशीय जल को ऊसर भूमि पर पड़ने से उसका रस हो जाता है, तो जो ऊसर बंजर भूमि होती है उसमें भी उसका रस क्या होगा, कटु हो जाएगा, कड़वा हो जाएगा। प्रश्न नंबर चार देखेंगे, इंपॉर्टेंट होगा विद्यार्थी, इसमें लिखा है कि आकाशीय जल को काली मिट्टी पर पड़ने से उसका जल हो जाता है, तो जब काली मिट्टी पे वो जल गिरता है तो क्या हो जाता है, तो चौथे का डी विकल्प सही होगा, कसाय हो जाता है। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। प्रश्न नंबर पाँच देखेंगे विद्यार्थी, इसमें दिया है आकाशीय जल को पर्वत पर पड़ने से उसका जल हो जाता है। जब वो पर्वत पे जल गिरता है आकाश से गिरने वाला, तो वो कैसा हो जाता है, तो वो हो जाता है लवण जल, उसमें जो है लवण का जो है मात्रा घुल जाती है। प्रश्न नंबर छः देखेंगे विद्यार्थी, प्रश्न नंबर छः में दिया है कि अंतरिक्ष जल के प्रकार बताइए। अंतरिक्ष जल के प्रकार बताइए, तो छठवें का सी सही होगा, छः होता है।
प्रश्न नंबर सात देखेंगे, धारा से गिरने वाले जल को कहते हैं तुषार जल हो जाता है। क्या हो जाता है? धारा से गिरने वाले जल को क्या कहते हैं? तुषार जल कहते हैं। प्रश्न नंबर आठ देखेंगे, ओले के रूप में गिरने वाले जल को कहते हैं। जब ओला पड़ता है, ओलावृष्टि होती है, तो उसके रूप में जो जल गिरते हैं उसे क्या बोला जाता है? तो आठवें का भी विकल्प सही होगा, यानी कार जल हो जाएगा। ओस के रूप में गिरने वाले जल को कहते हैं, ओस के रूप में जल गिरने वाले जल को क्या कहते हैं? तो इसे भी कार जल कहते हैं। प्रश्न नंबर दस देखेंगे विद्यार्थी, इसमें दिया हुआ है कि जमकर बर्फ बने जल को कहते हैं। जब जम के बर्फ बन जाता है तो उस जल को क्या कहते हैं? तो इसको भी जो है तुषार जल कहा जाता है। नोट कर लेंगे विद्यार्थी, पूछा जाएगा इसमें से ज़रूर प्रश्न, ऐसा नहीं है कि नहीं पूछा जाएगा। आगे के प्रश्न और भी महत्वपूर्ण हैं, तब तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं कर लिए हैं तो कर लीजिए बंधु, इसमें आपको कोई पैसा नहीं लगता है। आपका एक एक लाइक हम लाइक हमको जो है मोटिवेट करता है। आप जब हमें अच्छे से कमेंट करते हैं तो हमको भी बहुत अच्छा लगता है और मैं आपके लिए पुनः ऐसी ही वीडियो बनाने के लिए मजबूर हो जाता हूँ। कौन सा जल श्रेष्ठ होता है? कौन सा जल श्रेष्ठ होता है? तो इसमें जो है बी विकल्प सही होगा, कार जल जो होता है ये श्रेष्ठ होता है। प्रश्न नंबर बारह देखेंगे। प्रश्न नंबर बारह में दिया है कि दीपन पाचन कंठ लघु एवं ठंड जल होता है बारह का, तो बारह का ये होगा शीतोदक, शीतोदक होता है। प्रश्न नंबर तेरह देखेंगे, इसमें दिखा है अना विसंधि व जल लघु जल होता है। तेरह नंबर प्रश्न का सी विकल्प सही होगा, शीत शीतोदक होगा। नोट कर लेंगे। प्रश्न नंबर चौदह देखेंगे, आहार असंभव वस्तु रोगस्य, बीच में खाली स्थान भरना है, उसमें लिखा है आगे संभवः। चौदह नंबर प्रश्न का डी विकल्प सही होगा, प्राण। आहार संभव वस्तु रोगस्य प्राण संभवः, इसका जो है प्राण हो जाएगा। प्रश्न नंबर पंद्रह देखेंगे प्यारे विद्यार्थी, इसमें दिया है कोई भी पदार्थ जब अन्न नलिका में ग्रहण किए जाने पर जीवनी शक्ति उत्पन्न करे उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? तो उसका जो है पंद्रह नंबर प्रश्न का भी विकल्प सही हो जाएगा, आहार कहा जाता है। सोलह नंबर प्रश्न देखेंगे, पोषण की दृष्टि से आहार में कितने तत्व आवश्यक हैं? पोषण की दृष्टि से आहार में कितने तत्व आवश्यक हैं? सोलह का डी होगा, आठ तत्व आवश्यक हैं।
प्रश्न नंबर सत्रह देखेंगे विद्यार्थी। प्रश्न नंबर सत्रह बहुत महत्वपूर्ण होगा। कार्बोज व वसा में से मुख्यतः प्राप्त होती है। कार्बोज व वसा से मुख्यतः प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर सत्रह कौन सा विकल्प सही होगा? प्रश्न नंबर सत्रह का जीवनी शक्ति और ऊष्मा की प्राप्ति। प्रश्न नंबर सत्रह का सी विकल्प सही होगा, उपयुक्त जीन दोनों होगा। कार्बोज और वसा से मुख्यतः क्या मिलता है? तो आपको जीवनी शक्ति मिलती है और ऊष्मा की प्राप्ति होती है, यानी दोनों चीज़ें मिलती हैं, तो इसमें उपयुक्त दोनों हो जाएगा। प्रश्न नंबर अट्ठारह जो है ये महत्वपूर्ण है। इसमें लिखा हुआ है कि प्रोटीन व खनिज पदार्थों से मुख्यतः प्राप्त होती है। प्रोटीन व खनिज पदार्थों से मुख्यतः प्राप्त होती है। अट्ठारह का बी विकल्प सही हो जाएगा। कोशिकाओं का निर्माण, कोशिकाओं का निर्माण जो है प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर उन्नीस देख लेंगे विद्यार्थी। इसमें दिया है विटामिन्स खनिज पदार्थ व जल से मुख्यतः प्राप्त होती है। तो प्रश्न नंबर उन्नीस में कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? उन्नीस में आपका डी विकल्प सही हो जाएगा, उपयुक्त कोई नहीं। इसमें से जो है कोई चीज़ें इसमें से जो है नहीं प्राप्त होता है। प्रश्न नंबर बीस देख लेंगे प्यारे विद्यार्थी। इसमें दिया है आहार का सबसे बड़ा अंश किसका होता है? आहार का सबसे बड़ा अंश किसका होता है? बीस का ये विकल्प सही होगा, प्रोटीन का होता है। किसका होता है? प्रोटीन का। ट्वेंटी वन देखेंगे, शरीर में उत्पन्न होने वाली अधिकांश शक्ति का स्रोत है। ट्वेंटी वन का भी विकल्प सही होगा, यानी प्रोटीन। थी प्रश्न नंबर ट्वेंटी टू में दिया है, स्टार्च व शर्करा को कहा जाता है। स्टार्च व शर्करा को कहा जाता है। ट्वेंटी टू का भी विकल्प सही होगा, कार्बोज। प्रश्न नंबर ट्वेंटी थ्री देखेंगे, स्टार व शर्करा का प्राथमिक स्रोत है। ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री बोले तो सी होगा, हरी सब्जियां। क्या होती है? हरी सब्जियां। प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर बता दीजिए इसका कौन सा विकल्प सही होगा। तो इसमें दिया है कार्बोज अंत में किसमें परिवर्तित हो जाती है? कार्बोज अंत में किसमें परिवर्तित हो जाती है? तो ट्वेंटी फोर का आपका सी विकल्प सही हो जाएगा, ग्लूकोज व फ्रक्टोज में जो है परिवर्तन होता है।
प्रश्न नंबर ट्वेंटी फाइव विद्यार्थी देखेंगे, एक ग्राम शर्करा से कितने कैलोरी शक्ति प्राप्त होती है? ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव बोले तो भी विकल्प सही होगा। आपको तीन अनु point one calorie, three point one calorie जो है ऊर्जा प्राप्त होती है, यानी शक्ति प्राप्त होती है। प्रश्न नंबर ट्वेंटी सिक्स देखिए विद्यार्थी, लिखा हुआ है कि आचार्य सुश्रुत के अनुसार तेरह प्रकार के आधारणीय वेगों को माना है। तेरह प्रकार के आधारणीय वेगों को माना है, तो कौन सा विकल्प सही होगा? अनिंदित, अनिंदित माना है आचार्य सुश्रुत ने। प्रश्न नंबर सत्ताईस देखेंगे, ट्वेंटी सेवन देखेंगे, इसमें दिया है ग्लूकोज का जो अंश तुरंत उपयोग में नहीं आता वह किसमें परिवर्तित होकर संग्रहित रहता है। ट्वेंटी सेवन का भी विकल्प सही होगा, यानी कि एमिनो एसिड्स। इंपॉर्टेंट नोट करें विद्यार्थी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा, अमीनो एसिड्स में संग्रहित रहता है। प्रश्न नंबर ट्वेंटी एट देखिएगा प्यारे विद्यार्थी, इसमें लिखा है ग्लाइकोजन शरीर में कहाँ संचित होती है। ट्वेंटी एट ग्लाइकोजन शरीर में कहाँ संचित होती है, तो ट्वेंटी एट का बी विकल्प सही होगा, मांसपेशियों में। प्रश्न नंबर ट्वेंटी नाइन देखेंगे, प्रोटीन सब किसमें बने होते हैं, प्रोटीन किससे बने होते हैं? तो इसमें दिया है glycogen, amino acid, fatty acid, उपयुक्त कोई नहीं। तो ट्वेंटी नाइन का आपका विकल्प सी सही होगा, फैटी एसिड से जो है बना होता है। प्रश्न नंबर थर्टी देखेंगे विद्यार्थी, इसमें दिया है कि शरीर में वृद्धि व पुनर्स्थापन का कार्य किसका है। तीस का डी विकल्प सही होगा, विटामिन्स का है। प्रश्न नंबर थर्टी वन देखेंगे, एक ग्राम प्रोटीन से कितने कैलोरी ऊष्मा प्राप्त होती है? तो इसमें हो जाएगा फाइव पॉइंट वन कैलोरी ऊष्मा जो है प्राप्त हो जाती है।